हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरी चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं बूंदी के लड्डू, जिन्हें बनाना बहुत ही आसान है। ये सबसे आसानी से बनने वाले लड्डू हैं और बहुत ही कम सामग्री से, घर के ही सामान से ये बन के तैयार हो जाएँगे। हम बिना झारे के ये लड्डू बनाएँगे। तो देखिए, आप रेसिपी को ध्यान से देखिए तो आपके लड्डू बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। तो जब भी मंदिर में भोग लगाना हो या आपका कुछ मीठा खाने का दिल हो तो आप ये लड्डू ज़रूर बनाएँ। खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बनाना भी इनको बहुत आसान है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी को हम यहाँ पे शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक बोल ले लेते हैं और इसमें हम यहाँ डाल लेंगे वन एंड हाफ़ बोल हम यहाँ पे डालेंगे बेसन, मतलब कि डेढ़ कटोरी हम यहाँ पे बेसन डालेंगे। एक चुटकी मैंने यहाँ पे ऑरेंज कलर डाल दिया है। आपने देखा होगा मार्केट के बूंदी के लड्डू का कलर बहुत अच्छा आता है, तो उसके लिए आप यहाँ पे फूड कलर डालें। उसके बाद एक बोल हमने यहाँ पे ले लिया है पानी। तो आप कोई भी कप, कटोरी या गिलास सेट कर ले, उसी से आप सामग्री डालें तो आपके लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। और थोड़े थोड़े करते हुए आपको पानी डालना है ताकि हमें बहुत ज़्यादा बैटर हमारा गीला ना पड़े और बेसन में गुठलियाँ ना पड़े। वैसे पूरा एक बोल पानी लग गया है, लेकिन आप फिर भी थोड़ा हिसाब से डालें, नहीं तो आपका बैटर ख़राब हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि बैटर परफेक्ट है, थोड़ा सा पानी बच गया है या आपको थोड़ा पानी और डालने की ज़रूरत है, आप थोड़ा ले सकते हैं। तो देखिए बैटर हमारा कुछ इस तरीके का होना चाहिए। देखिए हमने चम्मच से हटाया तो हल्की सी मोटी मोटी लेयर किनारे छूटी हुई है, तो हमें बिल्कुल ऐसा ही बैटर चाहिए। तो बैटर को हम एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे कि हमारी बूंदी बहुत अच्छी लाइट बने और बहुत फुली फुली बने, गोल गोल। तो देखिए इस, अगर आपके घर में इस तरीके की चम्मच है या स्टील की इस तरीके की छलनी है तो आप उससे बूंदी बहुत आसानी से बना सकती है। वैसे इसका एक झारा आता है, लेकिन आप ऐसे भी अच्छी बना सकती हैं बूंदी। तो इस तरीके से हम इससे बूंदी बनाएंगे तो बहुत आसानी से बन जाएगी और बहुत अच्छी भी बनेंगी। तो गैस पे हमने यहाँ पे तेल रख दिया है गरम करने के लिए। आप इस तरीके से ऊपर से देखिए चम्मच रखिए छलनी और ऊपर से दूसरी चम्मच से हम यहाँ पे बेसन डालेंगे और देखिए कितनी गोल गोल हमारी बूंदी बन रही है। और आप इस, इसमें देखिए कैसी गोल गोल सी बूंदी निकल रही है, बहुत अच्छी बन जाएगी आपकी बूंदी। और गैस की फ्लेम को आप बूंदी डालने के बाद मीडियम कर दे और डालनी आपको अच्छे गर्म तेल में है, नहीं तो ये चपटी बन जाएगी। और जब ये अच्छे से आपको लगे चम्मच से छूने में क्रिस्पी हो रही है, तब आप इसे टिश्यू पेपर में निकाल लें। और दूसरी बार वाली डालने से पहले आप तेल को फिर दोबारा से अच्छे से गर्म कर लें, उसके बाद ही आप बूंदी डालें, क्योंकि बूंदी के लिए तेल अच्छा गर्म होना चाहिए ताकि तेल में जाते ही अच्छे से फूल जाए। और बूंदी हमारी बन के तैयार हो गई है। अब हम चाशनी बना लेते हैं। तो देखिए गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है। जिस बोल से हमने बे, बेसन लिया था उतनी ही हमें यहाँ पे चीनी लेनी है। तो मैं थोड़ा सा मीठा कम डाल रही हूँ, तो मैंने डेढ़ बोल यहाँ पे बेसन लिया तो मैं एक बोल यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो मार्केट की तरह हलवाई जैसा, तो आप डेढ़ बोल ही यहाँ पे चीनी डालें। तो एक बोल हमने चीनी डाली है और एक बोल ही हम यहाँ पे पानी डालेंगे।
उसके बाद जब तक चीनी अच्छे से पिघल ना जाए, हम बीच बीच में चम्मच से चलाते रहेंगे ताकि चीनी तली ना लगे, नहीं तो हमारी चाशनी ख़राब हो जाएगी। एक पिंच हम यहाँ पे थोड़ा सा कलर डाल लेते हैं, ऑरेंज कलर। आप, अगर आपको पीले कलर की बूंदी पसंद है तो आप पीला कलर डालें, अगर ऑरेंज कलर की पसंद है तो ऑरेंज कलर डालें। अब हम यहाँ पे एक चौथाई चम्मच डालेंगे हरी इलायची का पाउडर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो हमें चाशनी एक या दो तार की नहीं चाहिए, बस हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए। जब हम इसे ऐसे उंगलियों के बीच में छुएँ तो ये हल्की सी हमें शहद जैसी लगनी चाहिए, बस इतनी ही हमें चाशनी चाहिए जैसे कि हम गुलाब जामुन के लिए बनाते हैं। तो बस चाशनी हमारी बिल्कुल परफेक्ट है, बन के तैयार है। अब गरम गरम चाशनी में हम यहाँ पे बूंदी डाल लेंगे। तो आपको इसी तरीके से बनानी है, पहले आपको बूंदी को फ्राई कर लेना है, उसके बाद आप चाशनी तैयार करें। और जब चाशनी गरम गरम रहे तो आप इसमें झट से बूंदी डाल दें और गैस में आपको कम से एक से डेढ़ मिनट इसको पकाना है चाशनी के साथ, ताकि ये अच्छे से चाशनी को अंदर तक पी ले। उसके बाद ढक्कन लगा के गैस को हमने बंद कर दिया है, ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे बूंदी अच्छे से सारी चाशनी पिलेगी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा जूसी हो जाएगी। देखिए बूंदी कितनी फूल भी गई है और इसने चाशनी को बहुत अच्छे से पी लिया है। तो चलिए अब हम इसके लड्डू बना लेते हैं और लड्डू बनाना भी बहुत आसान है। तो अब हम बूंदी को पहले प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी परफेक्ट हमारी बूंदी बनी हुई है और इसके लड्डू बनाना भी बहुत आसान है, बहुत ही आसानी से बन के इसके लड्डू तैयार हो जाएँगे। तो देखिए अब हम एक चम्मच से इसको हाथों में ले लेंगे ताकि हमारे सारे लड्डू एक ही समान बने। और देखिए इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से आपको लड्डू बनाने हैं, बहुत ज़्यादा सख्त हाथ बिल्कुल नहीं लगाने हैं। और देखिए झट से हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए, खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप ज़रूर बनाएं, भोग के लिए बना लें या ऐसे ही आपका मीठा खाने का दिल करे, घर के हैं ताज़ा ताज़े बने हुए हैं तो घर पे ज़रूर बनाएं। और बनाना भी कितना आसान है, बस आप छोटी छोटी सी बातों का अगर ध्यान रखेंगी तो आपकी बूंदी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। जैसे कि आपको तेज़ गरम तेल में बूंदी को डालना है, बेसन का घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, तो आपका बैटर भी बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, तभी हमारी बूंदी परफेक्ट बनेगी। तो ये रही मेरी आज की रेसिपी, आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूँगी आपको अगली ही एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।